Brought to you by Tecno Camon 30 series.
लोकतंत्र का सबसे बड़ा उत्सव अब खत्म हो गया है। आज आखिरी फेज का मतदान था और अब 4 जून को नतीजे आने वाले हैं। इस वक्त वेस्ट दिल्ली से BJP की कंटेस्टेंट कमलजीत सहरावत मेरे साथ है। मैम, चुनाव तो हो गया है, आपका चुनाव तो खैर काफी पहले ही हो गया था 25 मई को। थकावट खत्म हुई, आराम किया या अभी भी कार्यकर्ताओं से मिल रही है?
इस बार चुनाव लंबा था लेकिन उत्साह से था, क्योंकि जब जनता के बीच में गए तो आशीर्वाद मिला, बहुत शुभकामनाएं मिली, तो लंबा चुनाव भी लंबा नहीं लगा। और उसके बाद आपको लगातार वो एक्सपीरियंस जानने जरूरी होते हैं जिस टीम ने आपके लिए रात दिन काम किया होता है, और वही हमारा थकान उतारने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम एक्सपीरियंसेस को शेयर करें। तो अभी वही प्रोसेस चल रहा है और वही हमारा आराम होता है कि अपने सभी जो हमारे टीम वर्कर्स हैं, जो हमारी टीम थी, उनसे मिलें, बातचीत करें। जनता भी मिलने के लिए आ रही है, तो बस ये थकान उतारने का सही तरीका है।
मैम, एग्जिट पोल अब आने लगे हैं क्योंकि चुनाव हो गया है। हर एग्जिट पोल अलग-अलग आंकड़े दे रहा है। इस बीच इंडिया अलायंस ये कह रहा है कि 295 सीट्स उनकी आ रही है और भाजपा की 220, 235 तक। क्या लग रहा है उनका एग्जिट पोल सही होने वाला है कहीं से?
दिल बहलाने को फकत ख्याल अच्छा है। अब तो कुछ ही घंटों की बात रह गई है, क्योंकि बहत्तर घंटे के अंदर अंदर मामला हो जाएगा। हैरानी होती है मुझे, ना कोई विचारधारा, ना कोई टीम वर्क, एक दूसरे को कोसते हुए जो आपस में संगठन बना खुद के अस्तित्व को बचाने के लिए। ये भारत की जनता है और भारत, जब भारत का सवाल आता है तो जनता सिर्फ देश के बारे में सोचती है, वो बाकी सभी चीजों से ऊपर उठकर सोचती है। और मुझे अपने देश की सभी जो जनता जनार्दन है, भगवान का रूप है हमारे लिए, मुझे पूरा भरोसा है कि उनका फैसला उस टीम के लिए आया होगा जो टीम देश को सक्षम नेतृत्व दे पाए, चाहे वो आर्थिक पहलू हो, चाहे वो सुरक्षा पहलू हो, चाहे वो देश में बाकी जो हमारी युवा, महिला, किसान, गरीब, उनके लिए रोजगार का हो, या देश में डिजिटल क्रांति का हो, देश में विज्ञान की तरक्की का हो। कोविड के समय के दौरान ही वैक्सीन ला देना कितनी बड़ी सफलता है। अट्ठाईस साल लगे थे पोलियो की दवाई भारत में आने में। तो इन सब बातों को देखते हुए जब जनता जनार्दन ने जो देश की ने वोट किया होगा, तो मुझे कहीं कोई शक नहीं है, पूरा विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार आदरणीय प्रधानमंत्री यशस्वी श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में तीसरी बार पूर्णतः बहुमत से जो हमारा आंकड़ा है उसको लेकर बनने जा रही है।
अच्छा, आपका खुद का क्या कहता है एग्जिट पोल? क्योंकि मुझे पता है आप लोग भी ग्राउंड पर लगातार सर्वे हुए होंगे, आपने खुद इतने दिनों कैंपेनिंग की है। दिल्ली की मैं बात करूं खास तौर पर और दिल्ली के साथ पूरे देश में भाजपा और एनडीए को कितनी सीटें मिल रही हैं?
सबसे पहले मैं दिल्ली की बात करती हूँ। जब दिल्ली में मैं अपने चुनाव में गई, तकरीबन 80 दिन से ज्यादा का कंपेन रहा। हमने अपने क्षेत्र में चुनाव को तीन भागों में बांटा। मोदी जी ने जो काम देश के लिए किए हैं, जो दिल्ली के लिए किए हैं, और फिर जो पश्चिमी दिल्ली के लिए किए हैं, फिर जो एज ए मेयर मैंने काम किए थे, और हमने अपना मैनिफेस्टो भी रखा, पीएम साहब का रखा और खुद का भी रखा। तो दिल्ली में हमारे जो सातों कैंडिडेट हैं, सबने अपना विजन बिल्कुल क्लियर होकर दिल्ली की जनता के सामने रखा है। तो सर्वप्रथम तो मैं दिल्ली के बारे में क्लियर करना चाहूंगी, क्योंकि दिल्ली में लगातार बात हो रही थी, तो दिल्ली पे हम सेवन जीरो से रिपीट करने जा रहे हैं और इसमें बड़ी बात यह होगी कि इस बार हमें और अधिक बहुमत से ये सातों सीटें मिलेंगी। रही बात देश की, देश में भी आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हर वर्ग, हर आप कैटेगरी के लिए, मैं इसको जातियों में विभाजित नहीं करूंगी क्योंकि भारत को कभी जातियों में विभाजित नहीं किया जा सकता, श्रेणी में विभाजित किया जा सकता है। महिला कैटेगरी हो सकती है, युवा हो सकता है, किसान हो सकता है, श्रमिक हो सकता है, गरीब हो सकता है। तो हर श्रेणी के लिए काम किया है, हर पहलू पर काम किया है, चाहे वो देश की आंतरिक सुरक्षा हो, बाह्य सुरक्षा हो। देश की आंतरिक व्यवस्था में आप ये देखिए कितना बड़ा परिवर्तन है कि ग्यारहवें नंबर से देश पांचवें नंबर की अर्थव्यवस्था बना। यूपीआई आज विश्व में हमारी पहचान बना रहा है, आज यूएन भी भारत के बिना कोई फैसले नहीं ले पा रहा। तो देश की जनता ने ये सब होते हुए अपने सामने देखा है, दशकों के फैसले। चलिए राम मंदिर तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, लेकिन बनते हुए इतने भव्य रूप में देखेंगे ऐसा किसी ने नहीं सोचा था। तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटते हुए लोगों ने देखा है। लोग कहते थे कि पीढ़ियां चली जाएंगी लेकिन हो नहीं पाएगा, और शांतिपूर्वक तरीके से होते हुए देखा है। एक तो हटना जिसमें कि उग्रवाद वहां पर दोबारा फैल सकता था, लोगों को मन से एक्सेप्ट कराकर वहां पर तीन सौ सत्तर पैंतीस से हटा है। हर महिला के लिए, चाहे वो तीन तलाक का मामला हो, हज पर जाने की एक जो परमिशन में रिक्वायरमेंट होती है उसको हुआ हो, हर तरह से अगर राम मंदिर बना है तो करतारपुर साहिब कॉरिडोर भी खुला है। तो हर वर्ग के लिए जो काम हुआ है, मुझे लगता है कि भारत की जनता फिर से अपना विश्वास पूर्णतः रूप से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के किए हुए कामों पर अपना दिखाएगी और फिर से तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अगुवाई में बनेगी।
अच्छा, इस बीच अखिलेश यादव भी एक बड़ी रोचक बात कह रहे हैं कि मंगलवार को नतीजे आने वाले हैं तो इंडिया अलायंस का मंगल होने वाला है, भाजपा का मंगल नहीं होगा उसे।
मंगल तो होगा भारत की जनता का, क्योंकि फैसला भारत की जनता ने किया है, तो मंगल तो होगा भारत की जनता का। और भारत की जनता ने देखा है कि मंगल किसका करना है, तो मंगल होगा। और हर हाल में दलों का मंगल नहीं होना चाहिए, देश का मंगल होना चाहिए। और मैं इस बात को फिर से कहना चाहूंगी कि जनता जनार्दन को पता था कि हमारा देश में कौन अच्छा काम कर रहा है, उनके लिए वोट किया है उन्होंने, और उस वोट में भारतीय जनता पार्टी बहुत आगे है। इसलिए देश का मंगल जरूर होगा, लेकिन वो एनडीए का होगा, इंडिया गठबंधन का नहीं होगा।
तो क्या 4 जून को 400 पार होने वाला है?
बिल्कुल होगा। मैंने लोगों के चेहरों पर विश्वास देखा है, मैंने लोगों की आंखों में चमक देखी है, मैंने उनके शब्दों को सुना है। तो जो दिल्ली देश की राजधानी है, राजधानी होने के नाते यहाँ हर स्टेट का व्यक्ति रहता है, हर क्लास का व्यक्ति रहता है। तो आप ये कह सकते हो कि रैंडम सैंपलिंग दिल्ली से हो जाती है, क्योंकि दिल्ली में आप जिस भी व्यक्ति से बात कर रहे हैं वो किसी ना किसी स्टेट को बिलोंग करता है। तो उस रैंडम सैंपलिंग में अगर दिल्ली सात जीरो है तो इसका मतलब देश भी भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़ा है।
तो यानी चार को हम ये कह दें, आखिरी सवाल, कि आप लोग दिवाली के साथ होली मना रहे हैं और शाम को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भाजपा कार्यालय में पहुंचकर लोगों को संबोधित करने वाले हैं।
देखिए, एक दिवाली तो हमने 22 जनवरी 2024 को भी मनाई है और बहुत खुशी की बात है कि देश फिर से दिवाली मनाएगा, क्योंकि जिस तरह से भारत को आगे अगले पाँच साल में कदम रखने हैं, बहुत जरूरी है कि वो दल आना चाहिए जिसका 25 साल की प्लानिंग हो, 100 साल में भारत कैसा होना चाहिए और उसके ब्लूप्रिंट पे अब से काम शुरू होना चाहिए। तो निश्चित ही भारतीय जनता पार्टी के मुख्य कार्यालय में आदरणीय प्रधानमंत्री जी आएंगे और हम सब उनको सुनेंगे।
धन्यवाद मैम हमसे बातचीत करने के लिए। तो बस चुनाव हो गए हैं, सात चरणों में ये मतदान हुए थे, आज आखिरी दिन था इसका। अब चार जून को नतीजे आने वाले हैं। नतीजे कैसे होंगे ये चार जून को साफ होगा, लेकिन अब एग्जिट पोल भी आने लगे हैं जिन पर सबकी नजरें बनी हुई है।